जन्नायक जनता पार्टी के रेता दिग्विजे चुटाला आज पंचकुला पहुंचे जहां उन्होंने लोगों से मुलाकात की इस अबसर पर दिग्विजे चुटाला ने पुल्वामा आतंकी हमले में शहीद हुए जवानों पर बोलते हुए कहा कि ये एक दुख के घड़ी है और इस दुख के घड़ी में हम शहीद परिवारों के साथ खड़े हैं उन्होंने आतंकी हमले पर बोलते हुए कहा कि सरकार के साथ खड़े होकर एक सुर में कहना जाते हैं कि पाकिस्तान और आतंकियों को कड़ा सबक सिखाया जाए इसके लिए वैस सरकार के साथ है सबसे पहले प्राइंग ट्राइंग यहां से आगे लेपके जाएंगे सबसे पहले और मुझाइब तरफ प्राइंग अनलब होगी मेरी पुरी पाइट के साथ महाना अपना करता है प्रम्ता प्रमात्मा से अम उमीद करते हैं कि वो अपने चड़नों मेलिस्तान दे और सल्पार के साथ खड़े होकर एक वाणी में कहना चाहते हैं पाकिस्तान को और इन गुनेगारों को कड़ी सजा कड़ा सबक से खाया जाना चाहिए इसके लिए हम देश की सब्सक्राइब कर देश का जो जवान है उसको बोली लगती है उसकी शहादत होती है इस तरह की मिचूर बात करते हैं और मैं समस्ता हूं कि दूसरे देश के पक्ष में वोते हैं उन्हें अपने शव्व वापिस लेने चाहिए मेरी राइब उंपरकाश उटाला जी कारिक्रम में गए और तबीयत बीडियो और अस्पताल में मुझे भी यह सूचना मिली है क्योंकि मैं चंडीगर में था दुशन जी दिली में है और मेरे सांसों से जब्सक्राइब प्रदेश को राजनितिक आदमी को सन्यास के लिए और मैं चाहता हूं कि उजल स्वस्त हूं और इस देश को इस प्रदेश को राजनितिक दिशा देए एक बीजेपी और अनल्डिक गटबंदन की बात से लिए किसका देखते हैं मैं समझता हूं कि 0-0 मैच में और राजनिति में भी जिरो इन प्रदेश को अब एक विकल्प के तौर पर जन्नाएक जन्ता पार्टी बढ़ चुकी है जीन की जन्ता इस पर प्रमान देश के लोगों ने 6 लाग की संख्या में जीन में पध आतंकी हमले में सहीद हुए जवानों की यात में इंडरी के शहीदी जोग पर एकश्रधानजली सभाकाय उजन किया गया जिसमें खाध पूर्ती मंत्री करंदेव का मोज सहीत राजनेतिक एमसमाजिक संगटलों के लोगों ने भाग लिया इस मोके पर सभी ने शहीदों के चित्र के समक्ष दीब चला कर और पुष्प अर्पित कर नमन किया इस अफसर पर बंदे बातरम भारत बाता की जय शहीदों जवान अमर रहे और पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए गए ठीक दो चाहर मिन्ने में आपके सामने देश के सामने इसकर जल्ट आजेगा कि जो इसने ये बुझदली से काम कर रहा है उसका अंजाम क्या होगा ये पाकिस्तान को निश्ची तोर पे बुगतना पड़ेगा अभी इसके लिए आर्मी हमारे परदान मंतरी जे ने आर्मी को पूरा सहयोग दिया है और पूरी छूट दिया है जैसे भी जिस भी महल में जिस भी समय पर जैसी भी कारवाई हो सकत सकत कारवाई इनके ख़लाब होईगी आईसे जी अंतकवादियों को स्रक्षन पाकिस्तान देता है क्योंकि आईसाई है जो उसका वहाँ पर उसकी कमार्ड चलती है पाकिस्तान में जो पॉल्टिकल पाल्टी है वो खली नाम के मातर है वहाँ पर आईसाई की कमार्ड चलती है और आईसाई जो है वो फोज को क्याद्में दे देते हैं ये काम जो पाकिस्तान करवाता है सब आईसाई खराती है कि इसनों ने कायराना आरकत किया कि पूरी तरह से इस सरकार में जो ये सरकार चली है आपकी अभी पांच साल से जो भी सरकार चल रही है इस सरकार ने सेना को बहुत ही सब्सक्राइब करने के लिए उकम दिये जम्मु कस्मीर के पुलवावां में जो अन्त की गटना हुई थी और उसमें हमारे 42 नौजवान सहीद हो गए हैं उनकी आत्मिक स्यान्ति के लिए आज ये इस परकार के कार्य करम यहां रखा गया था सहीदी चौक इंद्री के अंदर सभी पार्टी के प्रमुक कार्य करता इ हिसा लेने के लिए यहां इस कार्य करम में उपस्तित हुए हैं और सभी ने उन सहीदों को नमन करते हुए उस पांजली भी की है और सभी अपने विचार भी रखे हैं कि हमें किस परकार से अपने देश के एकता और अखंडता के लिए हम सब को एक जुट होना चाहिए और साथ ये भी विचार हुआ कि उन सहीदों को यही सची सर्दानजली होगी कि हम सब उनके परिवारों के साथ खड़े हो ताकि उन परिवारों को लगे कि हमने एक बच्चा अपना एक बेटा खोया है लेकिन पूरा देश हमारे साथ खड़ा है किसी ने किसी रूप में हम उन महिने का वेतन इन सहीदों के परिवारों को लिए भज़वाने का मैंने गोशना भी किया है और अपने सभी साथियों से निवेदन भी किया है कि हमें किसी न किसी परकार से जो भी हम कंट्रिबूट कर सकते हैं इन सहीदों के परिवारों के लिए हमने करना चाहिए सरकार अ अपने वतन के लिए कुर्बानी देते हैं इसलिए हमारा भी फर्ज बनता है कि ऐसी स्थिति में हम सब को भी आगया करके अपना हाथ बठाना चाहिए और उन सहीद परिवारों को जायना मदद करने चाहिए तो सबी लोगों ने इसके लिए कहा भी है और निश्चित रूप म नहीं कि जा सकते हैं सरकार अपने तोर पर कहीं परकार के जो आना को काम कर रही है कि किस परकार से जो आना इन ताक्तों को मुह तोड़ जवाब दिया जा सके और क्योंकि कहीं चीज़ें ऐसी होती है इस देश की सुरक्षा के साथ जुड़े हमामला है तो इसमें कहीं अच्छा काम इस संदर में किया है। जाया जाता था और एक आया जाता था कि ऐसे लोगों के खिलाब जान बूच करके कारवई की जा रही है आज मैं हुन लोगों से पूछना चाहता हूं कि जाएस परकार के बातों को लेकर के थोटी शुटी बातों को लेकर के इस परकार का वातवन पैदा कर रहे थे आज उन लोगों को जायना देश जवाब मांग रहा है उनको जवाब देना चाहिए कि हम जिस परकार से देश की सीमाओं के साथ देश की सुरक्षया के साथ जो ख अगर आपकर के इन परिवारों को मदद करें और साथ में जहां भी स्परकार की कोई भी चाहिए और देश की सुरक्षा के साथ कभी भी हमने समझोता नहीं करना चाहिए और हमारे नौजवान साथी जो जजबा हमारे नौजवान इंदुस्तान के नौजवानों के अंदर है वो कार्गिल के अंदर भी हमें देखने को मिले ता उसमें भी लाकों की संखे में नौजवान सटकों पर आकर करके उन्हों रख्तदान भी किया था उन्सैनिकों के लिए जो उस युद में जैने स्यामिलो करके और इंजड होए थे गायल होए थे और हर नोजवान की एक तमन्ना थी कि अगर मुझे इजाज़त मिले तो मैं भी मुर्चे पर जागर के लड़ना चाहता हूँ तो इस परकार का जज़बा हमारे देश के अंदर है हमारे देश के अंदर इस परकार के संसकार है कि जब भी कोई इस परकार की कोई गठना आती है देश के सामने कोई इस परकार की विपत्ती होती है तो पूरा देश एक जूटो करके हमारा एक डाल बन करके अपने देश के जमू कश्पीर में पुलवामा में शहीद हुए जवानों की याद में भिवानी की सभी बाजार बंद रहे सभी दुकानदारों ने सडकों पर विरोध प्रदर्शन कर सरकार को इस मामले में बड़ी कारवाई करने की मांग की पर विवानी ने अजबंद का आवान रखा है और हम देश की सरकार से यही परातना करते हैं कि जल से जल उन आत्रमाजियों को डोडा जाए आकलओनी के चार मुर्ला के युवाई खटों हैं जो हमारे सेदों हैं उनके लिए पाकिस्तान मुर्दाबाद suas मुर्दाबाद रहे गा安 पाकिस्तान का परिवामों च्पक्मरादर रही और हम्ते सियार्पडर को दो हम्ते को निकसरे को इस हम्तोंग flaket पर देस्ट में इस बात का रोस्त है पूरा दर्द है लोगों के दिल में हांकि हमारे सेने हो रहा है अधर्जीsters को मुझें जो राया है और को सुरकर और उनकोर रूक्स को ब्लंकर करें कि शचिया है इसक्ट अज पूरा देश सैनिकों की शहादत पर आक्रोश व्यक्त कर रहा है और भारत के प्रधारमंत्री से बदला माग रहा है पुलवामा में हुए आतंकी हमले में 42 जवानों की शहादत से हर तरफ गम और गुस्जे का माहौल है जो हमारे सेनिक सहीद हुए है इसमें हम लोगों का अक्रोस है चौवालिस लोगों की सहाधत के बदले हमको चौवालिस हजार लोगों की पाकिस्तानी सेनिकों की सहाधत चाहिए और अब हम चाहते है कि हमारी सेना काश्मीर में ना रहे राहूर में चाहिए सेना हमारी जलूस प्रदरसन विरोधी देश पुल्मावा स्री नगर में जो हमारे साइनिक सहीद हुए उसके बतला विरोध विरोध में जो है और ये वासी की पूरी जन्ता क्या पूरा देश एक्दम से अक्वभुला हो गया है अब सिर्फ और सिर्फ पूरे जन्ता की यही माग है कि हमें सिर्फ पाकिस्तान से बदला चाहिए क्योंकि अब बर्दास के बाहर है सारी ख़दे पूर पाकिस्तान जो है अपनी क्रास कर चुका है अब बर्दास नहीं है अब पूरा हिंदुस्तान भारत की संकों के साथ है यूपी की जिला पिलिभीत में समाजबादी पार्टी के कार्यकरताओं ने पुलवामा में शहीद हुए जवानों को शरधांजली देते हुए बड़ी संख्या में एकत्थ होकर कैंडल मार्च निकाला ये कैंडल मार्च नावल्टी टाकिल्स चुराहे से होकर में बाजार के रास्ते होते हुए दामदवर पार्क गैस चुराहे पर समाप हुआ जहां सबी कार्यकरताओं ने दो मिनट का मोल रखते हुए शरधांजली अरपित की देखिए जिस तरह से यह जो पुल्वामवा की घटना हुई है बहुत ही बेहत ऐसी घटना है यह जिसकी कितनी निंदा की जाए उतनी कम है हमारे देश के भीर जवान जो इस घटना में सहीद हुए हैं सबसे पहले तो मैं उन सहीदों के लिए धंजली अरपित करता हूँ और उनके परिवार इस तरह से प्रातना करता हूँ कि उनके परिवार को ऐसा दुख सैन करने की हिम्मत दे हौसला दे और आज पूरा देश उन सहीदों के साथ कड़ा है लेकिन मैं एक बात और कहना चाहता हूँ प्यातिस तरह से यह घटना हुई है यह घटना कहीं बार्डर पर जंग के दौरान सहीद हमारे जबान सहीद नहीं हुए है जंग के दौरान की घटना यह नहीं है यह घटना हमारे देश के अंदर की घटना है और ऐसे समय की घटना है मेल हाइवे की घटना है और जब जबान पसके लिए तो हम लोग जिम्मेदार ठैरा ही रहे हैं लेकिन मैं अपने जिए मौजूदार जो जिम्मेदार लोग है जाय मानिय प्रदान मत्री जी हो जाये ग्रै मंत्री हो चाहे रक्षा मत्री हो चैन जो भी जिम्मेदार लोगों, उन्हें इन चीजों पर विचार करना पड़ेगा, उन्हें इसके लिए कोई ठोस कटम उठाना पड़ेगा, कि आखिर ये घटना हमारे देश के अंदर कैसे हुई, ये भी बहुत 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 चिंता का विसे है, बहुत ही चिंतनी ये व जोड़ पर चलते हुए हाइवे पर जो हमारे जमान सुरक्षित नहीं है, तो कहीं ने कहीं बहुत चिंतनी ये बात है, इस पर जिम्मेदार लोगों को जरूर संग्यान लेके और कोई ठोस कारवाई करनी चाहिए, सिर्फ पाकिस्तान को, सिर्फ पाकिस्तान को गाली देने पर जोड़ा है, इसे भारतिय जन्मानस में पाकिस्तान के खिराफ गुजस्ता है, और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान को उसके घर में खुस कर सबक सिखाना चाहिए. उस पापी पाकिस्तान ने जो ये तब ये इतना घंदा नीच काम कराया है, उस पाकिस्तान को अपने किये का सजा भुगत नहीं होगी. पाकिस्तान को रग केवल उसके खर में खुस के मारेंगे, बलकि पाकिस्तान के अंदर मारेंगे. जैसा पुरी हमले के दोरान हमने पाकिस्तान में घुस के मारा था, उस से भी पुरा हाल पाकिस्तान का होने वाला है, और पाकिस्तान समझे कि अगर वो अपनी हर्कोतों से बाज नहीं आता, तो हिंदुस्तान पाकिस्तान का नाम दुनिया के नक्से सही मिटा देगा. ये भारते जंता पाइटी है ये नरेंद्र मोदी है नरेंद्र मोदी ने भी पिछले सर्जिक स्टाइक से भी करके दिखाया था और आज भी पाकिस्तान को ऐसा सबक सिखाएंगे कि पाकिस्तान की आने वाली पुस्ते साथ जन्मों तक द्यान रखेंगी यूपी के बिजनोर में उस वक्त संसनी फैल गई जब एक यूवक का शव नाले में मिला मोगे पर पहुंची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट माडम के लिए भेज दिया है नाले में पड़ी ये लाश अशोक कुमार नाम के शक्स की है जिसकी पहचान देहरादूर निवासी के रूप में हुई है कॉर्टलब है कि आज कबरिस्तान के नाले में यूवक की तैरती हुई लाश मिलने के बाद रहागिरों ने पुलिस को सूचना दी मोके पर पहुची बुलिस में शब को कबसे में लेकर जाच परताल शुरू कर दी है यूपी के मुरादाबाद के बाद करते हैं जहां पर बिलारी में एक यूवक की हत्या कर दी गई हत्या की वारदात के बाद इलाके में सलसिनी फैल गई वहीं सूचना पर पहुची पुलिस में मामला दर्च कर जाच शुरू कर दी है क्या गटना हुए थे हैं उसने क्या की बता हुच में सामने में घर प्या और बोमले माच आ रहे हैं बजार से शिकनी कौन सानवाज सानवाज कौन है आपका छोटा वाला च्छोटा लड़का क्या काम परदा है वह इस परता बी तर्फेरी वेली का फाम एक सब्सक्राइब बजाए लड़के का सब्सक्राइब जिसके सुस्राली है हां कहा के शेपनी के हैं उन से क्या मामला रहने वाली शेपनी मेरे रहे हैं अच्छा कोई रंजी सप्रानी ना मुकादेबाई चले यह उससे वह तर्फेर ता मुकादमा लगा जारू अब बहू अच्छा उनकी ल तो फिलाल इस गुल्टर में मेरे साथ इतना ही देश और दुनिया की तमाम ताजा और तरिन खबरों के लिए बन रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं तब तक के लिए नमस्कार